Hello my dear friends, आज हम डिस्कस करेंगे थैलेसीमिया। थैलेसीमिया का जो कंसेप्ट था वो दिया था कोली ने। ये एक ऑटोसोमल रिसेसिव डिसऑर्डर है। एक टाइप का एनीमिया है जो अराइज होता है जब अल्फा और बीटा चेन में इम्बैलेंस होता है, उनकी फॉर्मेशन में इम्बैलेंस आता है, यानी कि एक अल्फा ज़्यादा, अल्फा चेन ज़्यादा बन जाती है और बीटा चेन कम बन जाती है, या बीटा चेन ज़्यादा बन जाती है और अल्फा चेन कम बन जाती है। क्योंकि यहाँ पे ये डील होता है कि कितनी क्वांटिटी बनी ज़्यादा या कितनी कम क्वांटिटी बनी, इसीलिए एक क्वांटिटेटिव प्रॉब्लम है हीमोग्लोबिन की। डिपेंडिंग अपॉन कि किस चेन पे इफेक्ट हुआ, अल्फा चेन पे इफेक्ट हुआ या बीटा चेन पे इफेक्ट हुआ, इसी बेस पे हमने थैलेसीमिया को दो टाइप में क्लासीफाई किया। एक है अल्फा थैलेसीमिया, दूसरा है बीटा थैलेसीमिया। अल्फा थैलेसीमिया, ये वाला थैलेसीमिया अराइज होता है जब डेफिशिएंसी होती है अल्फा चेन की, जिसकी वजह से एक्सेस में बन जाता है बीटा ग्लोबिन। अगर हम देखें ह्यूमंस का जो क्रोमोसोम नंबर 16 है, वैसे तो बहुत सारे जीन्स होते हैं एक क्रोमोसोम पे, लेकिन इनमें से दो जीन्स है, एच बी ए वन और एच बी ए टू। ये दो जीन्स करते हैं सिंथेसिस ऑफ अल्फा चेन। जब म्यूटेशन आती है एच बी ए वन और एच बी ए टू में, इन जीन्स में जब म्यूटेशन आती है तो अल्फा थैलेसीमिया अराइज होता है। बीटा थैलेसीमिया, ये थैलेसीमिया अराइज होता है जब डेफिशिएंसी होती है बीटा चेन की, इसको हम कूलीज एनीमिया भी कहते हैं। अगर हम देखें ह्यूमंस में क्रोमोसोम नंबर 11, उसमें एक जीन होता है जिसका नाम है एच बी बी जीन। ये सिंथेसिस करता है बीटा चेन की, और जब इस जीन में म्यूटेशन आए तब रिजल्ट होता है बीटा थैलेसीमिया। Thank you.